वाई हिटलर दिन्ट इन्वेट स्विजिलेंड? दोस्तों, 1939 से 1945 के बीच में लड़ा गया Second World War, Human History का सबसे devastating war माना जाता है. इस war में लगभग 4 करोड लाइव्स लॉस्ट हुई थी, जिसमें soldiers और civilians दोनों शामिल थे. वार के कारण यॉरप, North Africa और East Asia में बड़े पैमाने पर death and destruction देखा गया. जर्मनी के चांसलर अडॉल्फ हिटलर को Second World War का जिमेदार ठहराया जाता है. 1939 में हिटलर की नाजी आर्मी ने पोलिन पर अटैक कर दिया. पोलिन पर जर्मन्स के अटैक के अगेंस्ट, France और Britain ने जर्मनी पर war declare कर दिया. और यहीं से Second World War की शुरुआत हुई. Second World War, Axis Powers और Allied Powers के बीच में रड़ा गया. जहां Axis Powers में Germany, Italy और Japan शामिल थे, वहीं Allied Powers में UK, France, Russia और US थे. Second World War के दौरान, Hitler की आमी ने यॉरप के कई रीजन्स को अपने कबजे में ले लिया था. 1942 में जब Nazism अपने पीक पर था, तो West में, France से लेकर East में, Russia तक, और North में, Finland से लेकर South में, Bulgaria तक का रीजन उसके कबजे में था. हानाकि Second World War से जुड़ा एक interesting fact ये भी है, वैसे, Hitler ने Switzerland को occupy करने के लिए 1942 में ही एक top secret plan बनाया था, जिसे Operation Tannebaum या Operation Christmas Tree का नाम दिया जाता है. लेकिन फिर भी Switzerland पर कभी attack नहीं किया गया. ये बड़ी ही surprising बात है, क्यूंकि Hitler ने कई दफ़ा Switzerland के प्रती अपनी नफरत जाहिर की थी. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम World War II से जुड़े इसी interesting fact पर नज़ा डालेंगे, और Second World War के उन circumstances को समझेंगे, जिनका फाइदा उठाकर Switzerland नाजी invasion से बच गया. आईए, पहले Switzerland के बारे में थोड़ा जान लेते हैं. दोस्तों, Switzerland, Alps की पहाड़ियों के बीच लोकेटेड एक छोटा और खूपसूरत देश है, जोकि जर्मनी, फ्रांज और इटली से घिरा हुआ है. Switzerland decentralized democracy या विकेंदरित लोकतंत्र था. इसके साथ ही Switzerland एक multilingual या बहु भाशिक और multi-ethnic या बहु जातिय देश भी था. World War के पहले ही Switzerland ने अपने आपको permanent neutral country घोशित कर लिया था. अर्थाद उसने घोशित किया कि war की स्थिति में Switzerland किसी भी group के side से participate नहीं करेगा. अगर Nazi perspective से देखें, तो Switzerland economically और strategically important था. Switzerland पर कबजा कर लेने से Germany का Italy से direct link established हो सकता था, जो कि Germany के side से second world war लड रही थी. और फिर Switzerland, Hitler के एक greater German state के सपने का important link भी था. Hitler ने Switzerland पर attack क्यों नहीं किया? इसको जानने से पहले आईए देखते हैं कि आखर Switzerland और Nazi Germany के बीच क्या संबंद थे. दोस्तों जैसा की पहले बताया गया है, Switzerland ने खुद को permanent neutral देश घोशित कर लिया था. और war शुरू होने से पहले, Hitler ने भी Switzerland को non-aggression के assurances दे दिये थे. February 1937 में, Swiss Federal Council Edmund Schultes को address करते हुए, Hitler ने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए. वो Switzerland की अखंड़ता और neutrality की respect करेंगे. लिकिन इसके बावजूद, Swiss people Germans को trust नहीं करते थे. ऐसा इसलिए है क्यूंकि Swiss लोग जानते थे कि Hitler को trust नहीं किया जा सकता. इसका जीता जाकता हो धारण, Hitler ने खुद पेश किया, जब आगे चल कर उसने कई और non-aggression pacts ब्रेक किये. नाजीज ने USSR के साथ 1939 में ही Molotov-Ribbentrop Peace Agreement sign किया. लेकिन 1942 में इस Peace Agreement को तोड़ते हुए Hitler ने USSR को invade कर दिया. इसके अलावा, Germans ने Denmark और Norway जैसे देशों के साथ भी Peace Agreement sign किये, जिन्हें violate करके, Germany ने उन पर भी attack किया. तो hindsight में देखा जाए, तो नाजी जर्मनी को trust नहीं करना, Switzerland के लिए सही decision था. Switzerland के suspicions के और भी कही कारण थे. इनमें एक बड़ा कारण था, Switzerland के प्रती German leaders का attitude. June 1941 में, Mussolini के साथ मीटिंग में Hitler ने कहा था, कि Switzerland में वर्ल्ड के सबसे disgusting citizens रहते हैं, और वहां का political system सबसे ज्यादा घटिया है. उसने Swiss लोगों को Germans का enemy बता दिया. August 1942 में Hitler ने कहा था, कि Switzerland यौरोप के उपर एक काला धबबा है, जिसे मिटाना जरूरी है. असल में Hitler को Switzerland के multilingual, multi-ethnic society और decentralized democracy से नफरत थी. Hitler का मानना था, कि Switzerland में रह रहे सभी German speakers को Germany के साथ unite हो जाना चाहिए, और बाकियों को Switzerland से भगा देना चाहिए. नाजी पार्टी की political ideology की अगर बात करें, तो Switzerland नाजी greater Germany का हिस्सा था, जिसमें Holland, Belgium, Austria, Hungary, Poland, Czechoslovakia जैसे देश भी शामिल थे. अथे ये बात clear थे, कि नाजी पार्टी independent Switzerland को respect नहीं करती थी, और Switzerland को हथियाने के सही मौके की तलाश में थी. इसलिए Swiss लोगों ने Hitler के किसी भी possible invasion से निपटने का प्लान तयार कर लिया. चलिए देखते हैं इस प्लान के बारे में. Swiss plan to tackle Hitler and Nazi Germany. Hitler ने जब Treaty of WSI को तोड़ कर 1936 में Rhineland पर कबजा किया. तब से ही Switzerland ने Hitler के खिलाफ war operations शुरू कर दिये थे. आमी और ammunitions modernization के उपर expenditure तेजी से बढ़ा दिया गया. 1939 में Hitler द्वारा पोलिन पर attack करने के बाद, Switzerland Parliament ने पहली बार अपने history में war preparations के लिए four star general, जनरल गुईसान को appoint किया. जनरल गुईसान ने German aggression से निपटने के लिए plans पर काम करना शुरू कर दिया. नए recruits को army में शामिल किया गया, और 60 साल तक के हर male citizen को war में participate करने के लिए तैयार रहने को कहा गया. German aggression से निपटने के लिए Major General गुईसान ने एक elaborate plan भी तैयार कर लिया था. अगर स्विस army मैदानी इलाके में German से हार जाती है, तो सारी स्विस army Alps Mountains में शरण ले लेगी. Alps Mountain Ranges में अपने आप को establish करने के बाद जर्मन से गुरिला वार लड़ा जाना था. Alps को base बनाने का कारण था, इसकी उंचाई और rough terrain, जिसे पार करना हिटलर की आर्मी के लिए आसान नहीं होता. खेर, नाजियों ने कभी attack ही नहीं किया. इसलिए Major General Kuisan के plan को कभी भी action में नहीं लाया गया. पर सवाल वो भी है कि इन सब के बावजूद, आखिर हिटलर ने Switzerland पर attack क्यों नहीं किया? दोस्तों, इसके बीचे historians ने कई possible theories दी हैं. आईए एके करके इन theories को जानते हैं और शुरू करते हैं सबसे prominent theories से, जिसका संबंध France और Germany के बीच ceasefire declaration से है. Ceasefire between France and Nazi Germany Historian Stefan Schaeffer अपनी किताब Hitler and Switzerland में कहते हैं, कि Hitler द्वारा Switzerland पर attack ना करने के पीछे, France और Britain में ceasefire का declare होना important reason था. World War शुरू हो चुका था, और 1940 के मे जून में France और Germany के बीच चले युद्ध में, France को कड़ी शिकस्त जहलनी पड़ी थी. युद्ध के शुरू होने के 6 weeks के भीतर ही, France को unconditional ceasefire declare करना पड़ा. France के capture होने से, German army के लिए Mediterranean Sea के साथ direct link establish हो गया. Historians मानते हैं, कि अगर France के साथ युद्ध लंबा चला होता, तो शायद Nazi army Switzerland को capture कर लेती. क्योंकि Switzerland को base बना कर, France के southern part को attack करना ज्यादा आसान था. जब France ने ceasefire declare कर दिया, तो Nazi army का France में objective पूरा हो चुका था. इसलिए शायद उस समय Germans ने Switzerland पर attack करना उचित नहीं समझा, क्योंकि Nazi army already Europe में कई और France पर engaged थी. कुछ historians का मानना है, कि Switzerland के द्वारा practice की जाने वाली neutrality policy ने भी Hitler के invasion से Switzerland को बचाया. आईए देखते हैं कैसे. Swiss neutrality policy Switzerland actively तो Second World War में किसी भी side के साथ नहीं लड़ रहा था. लेकिन उन्होंने अनोफिशिली Germans को काफी assistance प्रोवाइड किया. वार के टाइम, Switzerland का assistance, Hitler और Nazi Germany के लिए किसी वर्दान से कम नहीं था. Switzerland की industries, Hitler के लिए arms और ammunition manufacture करती थी. कहा जाता है कि Switzerland ने Second World War के दोरान Allied powers को जितने arms और ammunition बेचे, उसके comparison में 10 गुना ज्यादा हधियार नाजी जर्मनी को बेचे. हधियारों के अलावाट Switzerland की famous banking sector ने Hitler के war efforts में काफी मदद की. Switzerland ने काफी बड़ी मात्रा में नाजीयों द्वारा occupy किये हुए countries की government securities और gold खरी दे. इसे वो Switzerland की currency Swiss francs में convert कर दे थे, जिससे Nazis war के लिए ज़रूरी सामान खरीते थे. माना जाता है कि Second World War के दोरान Switzerland ने नाजी जर्मनी के 80% gold को Swiss francs में convert किया था. 1941 मे USSR पर attack करने से पहले Switzerland ने Hitler को 1 billion Swiss francs का loan भी दिया था. इंडिरेक्टली देखा जाए, तो Switzerland एक तरह से नाजीयों के war को finance कर रहा था. इसलिए कहा जा सकता है कि Hitler ने Dash Klein, Stuckish Lwain या The Little Poccupine जो की Switzerland को नाजी जागन में refer किया जाता था, उसको अपने फाइदे के लिए छोड़ रखा था. Switzerland एक neutral country की तरह नाजीयों को ज्यादा फाइदा पहुँचा सकता था. इसलिए उसे capture करना खुद के पैरों पर कुलहडी मारने जैसा था. आईए अब देखते हैं, Switzerland की geography ने उसे कैसे help किया. Switzerland's geography Switzerland की economic importance के अलावा, इसका geographical location भी important था. Switzerland, Alps Mountain Ranges के बीच located है, जिसे conquer करना आसान नहीं था. कुछ extent तक Major General Gwisant सही थे. नाजी आमी को difficult mountain ranges में Switzerland पर पूरी तरह से कबजा करने में काफी वक्त लग जाता. वैसे कुछ historians का मानना है कि ये impossible नहीं था. डेर सौ साल पहले नेपोलियन ने ये करके दिखाया था. और फिर हिटलर के पास तो नेपोलियन से कहीं ज्यादा advanced arms और ammunitions थे. खेर, स्विजलिन पर कबजा करने से पहले हिटलर के लिए और भी ज्यादा important strategic targets थे, जिन्हें कबजा करना ज्यादा ज़रूरी था. जैसे की Netherlands और Belgium. दोनों countries strategically important North Sea के पास located थी, और economically भी Nazi Germany के लिए crucial थी. तो दोस्तों, ये थी कुछ theories जो ये बताती हैं, कि आखिर क्यूं Hitler ने Switzerland को invade नहीं किया?